Good morning all of you. Today I will teach you Geography chapter number 3. Topics name minerals and power resource. तो ये टॉपिक हम लोग का हुआ और इसमें हम लोग को जो है कंटिनेंट के बारे में पढ़ना है और कंटिनेंट के में क्या क्या चीज़ पाया जाता है उसके बारे में हम लोग को देखना है। ठीक है बच्चों, तो चलते हैं हम लोग। एशिया एक कंटिनेंट है और वर्ल्ड का सबसे बड़ा कंटिनेंट ये माना जाता है। तो China and India have large iron ore deposit. The continent produce more than half of the world's tin. कहने का मतलब यह होता है कि चाइना और इंडिया जो है आयरन और आयरन और ऐश डिपॉजिट करने में जो है एशिया में सबसे आगे हैं और आपको पूरे वर्ल्ड में जितना टीन का प्रोड्यूस होती है उससे ज़्यादा कहीं ये जो है आधे वर्ल्ड का जो है के बराबर जो है आपको जो है क्या कहते हैं चाइना और इंडिया जो है क्या कहते हैं आयरन और टीन प्रोड्यूस करती है। जिस तरह से चाइना, मलेशिया, इंडोनेशिया और among the world's leading tin producer. तो ये चाइना, मलेशिया एंड इंडोनेशिया में सबसे ज़्यादा जो है टीन प्रोड्यूस होती है, टीन का उत्पादन, टीन बनाया जाता है। China also lead in production of lead, antimony, tungsten. China में टीन के अलावे और भी जो है मिनरल्स पाए जाते हैं जैसे lead, antimony and tungsten. Asia also has a deposit of the manganese, bauxite, nickel, zinc and copper. तो एशिया में भी ये डिपॉजिट है, मैंगनीज है, बॉक्साइट है, निकेल है, जिंक है एंड कॉपर। तो ये सभी हमारे एशिया कंटिनेंट के दरमियान में चाइना और इंडिया कंट्री के दरमियान में ये सबसे ज़्यादा मात्रा में ये पाया जाता है। ठीक है बच्चों, तो नेक्स्ट हम लोग का पॉइंट आता है यूरोप। तुमने नाम सुना होगा, यूरोप भी एक कंटिनेंट का नाम है। Europe is the leading producer of iron ore in the world. Europe में भी वर्ल्ड के दरमियान जो है आयरन और और पाए जाते हैं। The country with a large deposit of iron ore are Russia, Ukraine, Sweden and France. तो कहने का मतलब यह होता है कि यूरोप कंटिनेंट के दरमियान रशिया है, यूक्रेन है, स्वीडन है, फ्रांस है, इस सब कंट्री में भी ये आपको आयरन और और पाया जाता है। Mineral deposits of copper, lead, zinc, manganese and nickel are found in Eastern Europe and European Russia. तो मिनरल में अगर देखा जाए तो मिनरल में भी जो है कॉपर पाया जाता है, लेड, जिंक, मैंगनीज, ये सभी चीज़ आपको Eastern Europe and European Russia के दरमियान ये पाई जाती है। तो ये मिनरल के नाम से जो है और ये जो है इस चीज़ों के नाम से यूरोप भी के अंदर, यूरोप के अंदर जो कंट्री है वो कंट्री भी फेमस है और यूरोप का नाम भी फेमस में आता है। ठीक है बच्चों, तो नेक्स्ट आपका थर्ड पॉइंट में आता है नॉर्थ अमेरिका। तो इस नॉर्थ अमेरिका के बारे में हम लोग जैसे एशिया के बारे में जानकारी किए, यूरोप के बारे में जानकारी किए, उसी तरह हमारा जो है नॉर्थ अमेरिका है। तो नॉर्थ अमेरिका के बारे में भी हम लोग अब जानकारी करेंगे कि नॉर्थ अमेरिका के दरमियान में किस किस प्रकार का मिनरल्स पाया जाता है और कौन-कौन से कंट्री में पाया जाता है और क्यों इतनी फेमस है। तो आपको ये जानकर आश्चर्य होगा कि the minerals deposit in the North America are located in the three zone. आप जानते हैं कि उत्तर अमेरिका में खनिज निक्षेपण की तीन क्षेत्र का अवस्थित किया गया है और ये जो है the Canadian region, north of the Great Lakes. Canadian region में आपको बहुत बड़ा एक जो है क्या पाया जाता है, लेक्स पाया जाता है और उस लेक्स के दरमियान में जो है क्या कहते हैं जो है इतने फेमस है। उसी तरह ये Appalachian region and the mountain range of the west, Appalachian जो है पहाड़ी है और वो आपको माउंटेन रेंज के अंदर आता है और ये क्या कहते हैं कनाडियन के वेस्ट साइड में। Iron ore, nickel, gold and uranium and copper are mine in the Canadian Shield region. तो कहने का मतलब होता है कि ये जो है क्या कहते हैं कुछ ऐसे मिनरल्स हैं जैसे आयरन हुआ, और हुआ, निकेल हुआ, गोल्ड हुआ, यूरेनियम हुआ and copper are mine in the Canadian Shield region, यानी कनाडियन सील रीजन में ये आपको पाया जाता है। तो ये आपको कनाडियन सील रीजन में जो है सबसे ज़्यादा मात्रा में पाया जाता है। उसके बाद आपको आता है क्या कि ये वेस्टर्न का Cordilleras have the vast deposit of copper and lead and zinc and gold silver. और इसमें भी आपको जो है क्या पाते हैं कि कॉपर, सील, ये सब सील प्रदेश, सील प्रदेश और कोयले और अल्पसैनिक प्रदेश में होता है। पश्चिमी कार्डिलेरा में तांबा, सीसा, जस्ता, सोना, चांदी के विशाल क्या है, भंडार है। और ये विशाल भंडार आपको सिर्फ जो है यूरोप में नहीं, एशिया में नहीं, नॉर्थ अमेरिका में भी है। और नॉर्थ अमेरिका इस विशाल चीज़ों की वजह से, इस खनिज पदार्थों की वजह से सबसे फेमस माना जाता है। और आज भी वर्ल्ड के दरमियान में अगर तुमको देखा जाए तो हर एक कंटिनेंट अपने अपने चीज़ों के लिए, अपने अपने जो है क्या कहते हैं मिनरल्स के लिए अपनी जगहों पर सबसे ज़्यादा फेमस है। तो ठीक है बच्चों, उसके बाद अगला पॉइंट हम लोग का चलता है साउथ अमेरिका। चलते हैं हम लोग साउथ अमेरिका। जैसे कि हम लोग इस कंटिनेंट, तीनों कंटिनेंट का नाम हम लोग पढ़े और पढ़ने के बाद फिर आगे चलते हैं और फिर साउथ अमेरिका का हम लोग जो है सर्वे करेंगे और साउथ अमेरिका में देखेंगे जो किस प्रकार का जो है मिनरल्स पाया जाता है। तो एज you know, तुम जैसा कि तुम जानते हो कि बच्चे साउथ अमेरिका, जिसको हम लोग दक्षिण अमेरिका कहते हैं, तो Brazil is the largest producer of high grade iron ore in the world. तुम जानते हो ना, ब्राज़ील विश्व में उच्च कोटि के लौह अयस्क का सबसे बड़ा उत्पादक है, जो वहाँ अच्छी क्वालिटी का, अच्छी किस्म का जो है, बेहतरीन किस्म का जो है क्या कहते हैं, जो आयरन और और अयस्क जिसको हम लोग कहते हैं वो पाया जाता है। ठीक है, उसके बाद Chile and Peru are leading producers, leading producers of copper. ठीक है, तो यहाँ कहने का मतलब यह होता है कि ब्राज़ील के अलावे चिली, पेरू उनमें जो है तांबे में सबसे ज़्यादा मात्रा में होती है। तो ब्राज़ील और ओलिविया विश्व के में जो है टीन के में के सबसे बड़े जो है क्या है उत्पादक वाला देश माना जाता है और ये उत्पादन जो है सबसे ज़्यादा मात्रा में यहाँ टीन का होती है। तो दक्षिण अमेरिका के पास में भी सोना, चांदी, जस्ता, क्रोमियम, मैग्नीज, बॉक्साइट, अभ्रक, प्लेटिनम है, एस्बेस्टस और हीरा के बहुत बड़े विशाल जो है क्या है भंडार है, जो कि ये पूरे विश्व में भी जाना जाता है कि दक्षिण अमेरिका के दरमियान में किस किस प्रकार का जो है खनिज पदार्थ पाए जाते हैं, किस प्रकार का चीज़ें आपको पाया जाता है। तो खनिज अब ये देखा जाता है कि इसके अलावा minerals oil is found in Venezuela, Argentina, Chile and Peru and Colombia. तो कहने का मतलब होता है कि खनिज तेल वेनेजुएला, अर्जेंटीना, चिली, पेरू और कोलंबिया में भी जो है ये खनिज तेल पाया जाता है। तो खनिज तेल के नाम से और खनिज के नाम से दक्षिण अफ्रीका भी किसी भी जो है कंटिनेंट या कंट्री से जो है पीछे आपको नहीं माना जाता है। तो ये सब हम लोग जो है जब अभी पढ़ते हैं तो हमें ये पता चलता है कि हमारे कंट्री में भी जो ये इस तरह की जो है खनिज पदार्थ होनी चाहिए, मिनरल्स होनी चाहिए। और तो ओके, हम लोग इसके बारे में अपना जान चुके हैं पहले ही। एशिया कंटिनेंट जब के एशिया कंटिनेंट के बारे में जब हम लोग पढ़ाई किए तो एशिया कंटिनेंट के दरमियान में हमारे इंडिया भी आया और इंडिया में भी देखा गया कि कहाँ कहाँ पे कौन कौन सा कंट्री में किस प्रकार का जो है मिनरल्स पाया जाता है। ठीक है बच्चों, तो ये चीज़ हम लोग जो है या हमें याद रखना होगा और जो है देखना होगा कि आपसे अगर कोई पूछे जो किस कंट्री में और किस कंट्री जो है कौन से कंटिनेंट के अंदर में है और कौन से कंट्री कंटिनेंट के अंदर में कौन से कंट्री है जो उसमें किस प्रकार का जो है खनिज पदार्थ पाया जाता है, और जैसे गोल्ड हुआ, सिल्वर हुआ, कॉपर हुआ, एल्युमिनियम हुआ, डायमंड हुआ, तो ये सभी चीज़ हर एक कंट्री में नहीं पाई जाती है, अलग-अलग कंट्री में पाया जाता है, जिसकी वजह से वो कंट्री का नाम इन मिनरल के नाम से फेमस जाना जाता है। तो बच्चों तुम्हें याद रखना होगा कि हमारे ये पूरे वर्ल्ड में जो है इस वर्ल्ड को कंटिनेंट के अंदर कंटिनेंट में इसको डिवाइड कर दिया गया और कंटिनेंट को कंट्री के अंदर डिवाइड कर दिया। तो अब ये जानना हमें है कि कौन सा कंटिनेंट में कौन सा कंट्री आता है और किस कंट्री में किस प्रकार का मिनरल पाया जाता है। और आप इस चीज़ को अगर याद रखेंगे तो आपके भविष्य में, आपके फ्यूचर में, इन फ्यूचर में आपको काम आएगा और आपके जीके के लिए ख़ास तौर पर ये ज़्यादा इम्पोर्टेंट होगा और ये अच्छा माना जाएगा। तो ओके बच्चों, तो फिर आगे चले हम लोग का अगला टॉपिक ये के पॉइंट है अफ्रीका के बारे में। चलते हैं हम लोग अफ्रीका। तो Africa is the rich minerals resource, ठीक है। तो अफ्रीका खनिज संसाधनों में भी जो है क्या है, धनी है माना जाता है। जानते हैं अफ्रीका में भी कम नहीं है, अफ्रीका में भी जो है खनिज पदार्थों में के बारे में अगर सोचा जाए तो वो अच्छा एक सोर्सेज है। It is the world largest producer of diamond, आप जानते हैं ना। तो अफ्रीका के दरमियान अफ्रीका में सबसे ज़्यादा जो है डायमंड का उत्पादन होता है। डायमंड हुआ, गोल्ड हुआ, प्लेटिनम हुआ, है ना, ये अफ्रीका में पाया जाता है, ठीक है। एंड साउथ अफ्रीका में South Africa, Zimbabwe and Zaire produce a large portion of the world's gold. तो और भी कंट्री है, इस कंट्री का नाम आप सुने होंगे, जानते हैं कि जिम्बाब्वे एंड जायरे में भी सबसे ज़्यादा मात्रा में जो है क्या होती है, वर्ल्ड के दरमियान में जो है गोल्ड वहाँ सबसे ज़्यादा उत्पादन होता है। The other minerals, इसके गोल्ड के अलावा दूसरा मिनरल्स और भी है। दूसरा mineral, the other minerals found in the Africa are copper, iron ore, chromium, uranium, cobalt and bauxite. इस प्रकार की ये मिनरल्स आपको यहाँ पाई जाती है। कहाँ? अफ्रीका में, दक्षिण अफ्रीका, अफ्रीका में पाई जाती है ना, ये अफ्रीका में पाई जाती है। और oil is found in Nigeria, Libya and Angola. तो ऑयल जिसको हम लोग तेल, खनिज तेल कहते हैं, ये नाइजीरिया में, लीबिया में और अंगोला में पाया जाता है। तो बच्चों ये सभी इंक्लूड अब करेंगे और जानेंगे और कंपेयर करेंगे और मिलाएंगे कि किस कंटिनेंट में किस प्रकार की जो है मिनरल्स पाया गया और इस मिनरल्स इतना हमारे इम्पोर्टेंट है जो कि इसकी कीमत, इसकी अगर अंदाज़ा लगा जाए तो बहुत ज़्यादा है, लेकिन हर एक जगह, हर कंट्री में, हर कंटिनेंट में बराबर रूप से नहीं पाया जाता। किसी कंट्री में या किसी कंट्री में बहुत ज़्यादा पाया जाता है तो वहाँ पे क्या होता है कि एक कंट्री से दूसरी कंट्री के मालों को एक्सपोर्ट किया जाता है और जो है फेर बदल करके जो है देश चलती है। इस तरह देश के जो है प्राइम मिनिस्टर, प्रेसिडेंट के जो है ज़रिए से एक कंट्री से दूसरे कंट्री को माल को एक्सपोर्ट करके वहाँ के लोगों को जो है राहत मिलती है। तो बच्चों, इन्हें जैसे तेल है तो अगर तेल को अगर लिया जाए तो तेल क्या हमारे इंडिया के दरमियान तो नहीं, उत्पादन बहुत कम जो है है, लेकिन ज़्यादातर जो है क्या कहते हैं, अदर कंट्री से भी हमारे इंडिया में भी जो है तेल आती है। अगर तेल की खपत होना हमारे इंडिया में अगर ज़्यादा हो और जिसकी आपूर्ति ज़्यादा हो तो अगर इंडिया की जो तेल से अगर जो है पूर्ति ना हो पाता है तो दूसरे जो है क्या कहते हैं कंट्री से तेल लाया जाता है, जैसे नाइजीरिया हुआ, लीबिया हुआ, अंगोला हुआ और क्या कहते हैं सऊदी अरबिया हुआ, कुवैत हुआ, इस सब जगहों से जो है क्या कहते हैं जो तेल लाया जाता है। तो ये इसी तरह हर कंट्री में कुछ ना कुछ अपनी खासियत है, अपनी खूबी है, जो कि वहाँ की कंट्री इन सब चीज़ों के नाम से जाना जाता है और ये सब चीज़ वहाँ पे पाया जाता है। तो बच्चों, इसके बारे में और आगे आगे पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा कि हमारे पूरे वर्ल्ड में कितने प्रकार के, कितने किस, कितने कितने किस्म के जो है खनिज पदार्थ हैं, वो खनिज पदार्थ हम लोगों के लिए कितने बेहतरीन और कितने लाभदायक है, जो उसके बगैर हम लोग जो सर्वाइव नहीं कर सकते हैं और वो चीज़ हमारे लाइफ के लिए सबसे इम्पोर्टेंट अहम या ज़रूरियात चीज़ों को माना जाता है। तो बच्चों, इसको याद रखना है और यहीं तक आज का हमारा टॉपिक रहा और फिर हम लोग इंशाअल्लाह आगे जो है फिर हम लोग पढ़ेंगे और उसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। ऐसे तो ऑनलाइन क्लास में हम आपको पढ़ाते ही हैं, लेकिन ये वीडियो क्लास को आपको अच्छी तरह से सुनना है और सुन के समझना है। जहाँ अगर ना समझ में आए तो फिर आप मुझको नेक्स्ट क्लास में जो है नॉर्मल क्लास जैसे होगी या ऑनलाइन क्लास होगी, उस क्लास के दरमियान में आप हमको क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि सर यार सर ये चीज़ यहाँ पे ये चीज़ बताए थे बट वहाँ वो समझ में नहीं आई तो ये कैसे होता है। ठीक है बच्चों, तो आज यहीं तक ही ख़त्म करते हैं। ठीक है।